तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे आज यानी कि दो दिसंबर को बॉक्स ऑफिस पर रिलीज़ हुई बॉलीवुड की एक्शन थ्रिलर फिल्म यानी कि An Action Hero के पहले दिन के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में। और दोस्तों साथ ही साथ बात करेंगे कि इस फिल्म का टोटल बजट कितना है और इस फिल्म को जो है कितने स्क्रीन पर रिलीज़ किया गया है और यह फिल्म अपने पहले दिन बॉक्स ऑफिस पर से टोटल कितने रुपए की कमाई कर रही है। तो दोस्तों आपको बता दूं कि An Action Hero जो कि एक बॉलीवुड की एक्शन थ्रिलर फिल्म है, जिस फिल्म में हमें देखने को मिल रहे हैं Ayushman Khurrana और उनके साथ देखने को मिल रहे हैं Jaideep Ahlawat. बात करें दोस्तों अगर इस फिल्म के बजट के बारे में तो दोस्तों आपको बता दूं कि इस फिल्म का जो टोटल बजट बताया जा रहा है वो बताया जा रहा है लगभग चालीस से पचास करोड़ रुपए का। वहीं दोस्तों आपको बता दूं कि इस फिल्म को आज पहले दिन पर ऑल इंडिया में जो है तकरीबन अट्ठारह सौ स्क्रीन के आसपास रिलीज किया गया है। वहीं दोस्तों अगर बात करें इस फिल्म के पहले दिन के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में तो दोस्तों आपको बता दूं कि An Action Hero फिल्म अपने पहले दिन जो है बॉक्स ऑफिस पर से कुछ खास बढ़िया ओपनिंग नहीं ले रही है। जी हाँ दोस्तों आपको बता दूं कि जिस तरह से इस फिल्म का एक बजट है और जिस तरह से इस फिल्म को पहले दिन पर रिलीज करवाया जा रहा है उसके मुताबिक इस फिल्म का जो पहले दिन का कलेक्शन है वो उतना ज़्यादा अप टू the mark नहीं है, क्योंकि दोस्तों आपको बता दूं कि यहाँ पर दृश्यम टू फिल्म को जो है बॉक्स ऑफिस पर काफ़ी बढ़िया रेस्पॉन्स देखने को मिल रहा है। साथ ही साथ दोस्तों आपको बता दूं कि भेड़िया फिल्म को भी बॉक्स ऑफिस पर से एक तरह से काफ़ी डिसेंट जो है कलेक्शन देखने को मिल रहे हैं। उसके चलते इन दोनों ही फिल्मों से जो है An Action Hero फिल्म जो है काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट हो रही है। और दोस्तों इसी के कारण से यह फिल्म अपने पहले दिन भी बॉक्स ऑफिस पर से कुछ खास बड़ी ओपनिंग नहीं ले रही है, क्योंकि दोस्तों आपको बता दूं कि इस फिल्म को आज जिस तरह की ऑक्यूपेंसी देखने को मिली है उसे देखते हुए लग रहा है कि यह फिल्म अपने पहले दिन all India total net collection तकरीबन एक करोड़ पचास लाख रुपए से लेकर एक करोड़ सत्तर लाख रुपए के आसपास का कर सकती है। जी हाँ दोस्तों आपको बता दूं कि यह फिल्म अपने दूसरे अपने पहले दिन तकरीबन जो है दो करोड़ रुपए की भी ओपनिंग नहीं ले रही है। हालांकि दोस्तों अब देखते हैं कि इस फिल्म को रिव्यूज़ तो काफ़ी पॉजिटिव मिले हैं, तो, तो अब देखते हैं कि यह फिल्म आने वाले दिनों में किस तरह से ग्रोथ दिखाती है और यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर अपना जो बजट है उसे पूरी तरह से रिकवर करेगी और यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट हो पाएगी, रह जाएगी फ्लॉप। आप भी हमें कमेंट बॉक्स में अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। मैं मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।